तो दोस्तो आज की इस पड़ मैं आपको online pancard correction करने का complete और live process दिखाऊंगा इस वीडियो के मदद से आप अपने pancard मी, name, father name, date of birth, signature और photo को online update, change या correction घर बैठे ही कर पाएंगे इसके लिए आपको कहीं भी जाने की जरूत नहीं पड़ेगी इसके लिए आपको NSDL के इस page पर आना है, वीडियो के description में आपको इस page का direct link मिल जाएगा application type पर click करेंगे, यहाँ पर आपको changes और correction in existing pan data को select करना है category में click करेंगे, यहाँ पर आप individual select करेंगे, title पर click करेंगे, यहाँ पर अगर आप पुरुष के लिए pan card correction करने जा रहे हैं तो share select करेंगे, महिला के लिए करने जा रहे हैं, तो SMT या कुमारी select करेंगे फिर यहाँ पर आप सेम उसी spelling के साथ अपना नाम लिखेंगे, जिस spelling के साथ आपका नाम आपके आधार card पर लिखा है क्योंकि जो आपके आधार card पर नाम होगा, सेम वही नाम आपके pan card पर correction होकर आ जाएगा अगर आपका नाम राहूल कुमार यादव है, तो first name में लिखेंगे राहूल, middle name में लिखेंगे कुमार और last name यानि के sir name में लिखेंगे यादव अगर सिर्फ राहूल कुमार है, तो first name में लिखेंगे राहूल और middle name को छोड़ देंगे, last name में लिखेंगे कुमार अगर आपका नाम सिर्फ राहूल आधार कार्ड में है तो यहाँ पर सिर्फ आप सर नेम यानि के लास्ट नेम में लिखेंगे राहूल, फर्स्ट नेम और मिडल नेम को छोड़ देंगे अब यहाँ पर सेम उसी डेट ओव बर्थ को एंडर करेंगे, जैसा डेट ओव बर्थ आपके अधार कार्ड पर लिखा है, फिर यहाँ पर अपना एक email ID देंगे, अपना एक mail नमबर देंगे, अपना pan card नमबर देंगे, whether citizen of India में आपको yes सेलेक करना है, फिर इसके terms को accept फिर आपके सामने इस तरह का एक token नमबर आजाएगा, इसे आपको copy करके अपने पास रख लेना है, क्योंकि इसका आपको बाद में काम पर सकता है, फिर continue with pan application form पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर आपको तीन option दिख रहे होंगे, तो simply आपको second वाले option को select करना है, क्योंकि इस वाले option के मदद से आपके pan card पर आपका मन चाहा photo, signature और father name भी आ जाएगा, अब नीचा आएंगे whether physical pan card is required में आपको yes ही select रहने देना है, यह yes select रहेगा, तभी आपके घर पर आपका physical pan card आएगा, यहाँ पर आपका pan card नमबर होगा, यहाँ पर आपको अपने आधार card के आखरी के 4 डिजिट को इंडर करना है, और यहाँ पर आपको अधार card को टिक जरूर कर देना है, फिर यहाँ पर same उसी spelling के साथ अपना पुरा नाम निखेंगे, जिस spelling के साथ आपका नाम आपके अधार card पर लिखा है, goods and services tax number को इसे आपको छोड़ देना है, अगर आप पैंड कार्ड में date of birth को भी update या change करना चाहते हैं, तो date of birth को भी यहाँ से आपको चेक जरूर कर देना है, जैसा date of birth आपके अधार card पर होगा, same वही date of birth आपके पैंड कार्ड पर भी आ जाएगा, यहाँ पर gender को select करेंगे, select पर click करके अपना gender select करेंगे, इसे आपको same यही देना है, इसमें कोई भी छेलचा नहीं करना है, नीचा आएंगे यहाँ पर आप अपने father name का first name, middle name और last name को enter करेंगे, same उसी spelling के साथ अपना father name यहाँ पर आपको type करना है, जैसा father name आपके अधार card के पीछे लिखा है, same उसी तरह से यहाँ पर type करेंगे, अगर आपके father का नाम है, राहुल कुमार, तो first name में लिखेंगे राहुल, middle name को छोड़ देंगे, और last name में लिखेंगे कुमार, अगर सिर्फ राहुल है, तो first name और middle name को छोड़ देंगे, last name में लिखेंगे सिर्फ राहुल, mother name यहाँ पर देना जरूरी नहीं है, इसे आप छोड़ सकते हैं और नीचे आपको father name भी select रहने देना है फिर next पर click करेंगे अब address for communication में यहाँ पर residence select करेंगे फिर जैसा address आपके अधार काट के पिछे लिखा है सेम उसी address को यहाँ पर आपको बारी बारी से type करना है country name पर click करेंगे यहाँ से आपको India type करना है update या change करना चाते हैं तो इसे आपको यहाँ से जरूर चेक कर लेना है अगर आप चेक करेंगे तो यहाँ पर आपको वो address देना होगा जो address आप अपने pancard में update या change करना चाते हैं अगर आप address को update या change नहीं करना चाते हैं तो इसे आप अंचेक करेंगे सिर्फ mobile number और email id को update करना है तो इसे आप यहाँ से check करेंगे और यहाँ पर आपका mobile number और email id automatic आ जाएगा select पर click करेंगे यहाँ से आपको India select करना है IND type करेंगे तो India आएगा इसे आप select कर लेंगे नीचे आपस पूछा जा रहा है अगर आपके पास एक से जादा pen card number है तो उसे आप यहाँ पर दे सकते हैं नहीं तो आप इसे simply छोड़ देंगे next पर click करेंगे अब यहाँ पर आपको proof of identity, proof of address और proof of date of birth अप्लोड करना है आप चाहें तो proof of pen यहाँ पर upload कर सकते हैं यहाँ चाहें तो select पर click करके अगर आप no document को select कर लेंगे तो यहाँ पर आपको कोई भी document upload करने की जरुवत नहीं पड़ेगी तो आप चाहें तो यहाँ पर proof of identity, proof of address और proof of date of birth में सिर्फ आधार card भी upload कर सकते हैं इसके लिए आपको select पर click करना है नीचे आएंगे, तो यहाँ पर आपको आधार card का option दिख जाएगा इसे आप select करेंगे इसी तरह से address में आएंगे, नीचे आएंगे तो यहाँ पर भी आपको आधार card का option दिख जाएगा इसे आप यहाँ से select करेंगे फिर date of birth में आएंगे नीचे भी आपको अधार का option मिल जाएगा यानि कि सिर्फ एक ही document आप चाहें तो इन तीनों document में upload कर सकते हैं फिर declaration में आएंगे, select पर click करेंगे यहाँ पर आपको himself या herself select करना है आपका नाम automatic आ जाएगा अब I have in close में आपको यहाँ पर अगर आप इन तीनों में अलग-अलग document अपलोड कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको तीन टाइप करना होगा, थीक है प्लेस में आपको अपने गाउं या शाहर का नाम लिग देना है अब यहाँ पर आपको passport size photo और signature अपलोड करना है उसे आपको यहाँ पर simply select करना है, open पर क्लिक करेंगे फिर इस upload वाले बटन पर क्लिक करेंगे photo upload हो चुका है, signature को upload करने के लिए फिर से plus पर क्लिक करेंगे फिर यहाँ से signature को select करेंगे, open पर क्लिक करेंगे फिर upload पर क्लिक करेंगे अब यहाँ पे आप अपना supporting document अप्लोड करेंगे तो हम यहाँ पर supporting document अधार काड अप्लोड कर रहे हैं ध्यान रखे कि आपका document 300KB से ज़्यादा file size का नहीं होना चाहिए और वो pdf format में होना चाहिए और इस बात का भी आपको ध्यान रखना है अगर आप यहाँ पर e-adhar card download करके upload करने जा रहे हैं तो आपको अपने e-adhar card से password को जरूर हटा लेना है आपको पता होगा कि जब आप अपना अधार card download करते हैं तो उसमें password लगा होता है तो सबसे पहले password को हटा ले password को कैसे हटाते हैं इस पर मैंने वीडियो बना रखा है तो document को upload करने के लिए पलस वाले आइकन पर क्लिक करेंगे और जहाँ पर आपने अपने document को save करके रखा है उसे आप यहाँ से सेलेक करेंगे फिर open करेंगे फिर upload पर क्लिक करेंगे फिर नीचे scroll करके एक बार आप अपने सभी detail को यहाँ से चेक करेंगे अगर आपको ऐसा लगता है कि यहाँ पर आपने detail बिल्कुल सही सही दिया है तो simply आपको नीचे scroll करना है और यहाँ पर आपको proceed पर क्लिक करना है अगर आपको ऐसा लगता है कि यहाँ पर कोई detail आपने गलत दे दिया है तो आप नीचे edit पर click करके दोबारा इसे edit कर सकते हैं अब यहाँ पर हमको payment करना है payment के लिए यहाँ पर आप online payment through paytm को select करेंगे तो हमें यहाँ पर 106.90 पैसा pay करना पड़ेगा यह application charges है इसे आपको pay करना है नीचे scroll करेंगे इसके terms को accept करके proceed to payment पर click करेंगे फिर pay confirm पर click करेंगे आप चाहें तो यह payment इस QR code को scan करके भी pay कर सकते हैं या आप चाहें तो credit card, debit card, UPI या net banking से भी pay कर सकते हैं तो हम UPI से pay करेंगे तो UPI को select करेंगे यहाँ पर अपना UPI ID देंगे फिर verify VPA पर click करेंगे फिर pay पर click करेंगे अब आप अपने UPI app को open करके इस payment को accept करेंगे आपका payment success हो चुका है अब continue पर click करेंगे अब आधार authenticate करना होगा नीचे इसके terms को accept करेंगे फिर authenticate पर click करेंगे OTP authentication पर click करेंगे अब आपके इस आधार card से link mail number पर एक OTP जाएगा यहाँ पर OTP एंटर करके submit पर click करेंगे अब continue with e-sign पर click करेंगे कुछ second wait करेंगे फिर यह आपको NSTL के e-sign के page पर ले जाएगा इसके terms को यहाँ से accept करेंगे फिर अपना आधार card number देंगे फिर send OTP पर click करेंगे आपके इस आधार card से link mail number पर OTP जाएगा यहाँ पर OTP देखकर verify OTP पर click करेंगे आपका application successfully submit हो चुका है चुकि हमने यहाँ पर e-sign और e-kyc कर दिया है इसलिए आपको कोई भी document कहीं भी भेजने की जरूवत नहीं है आपका काम खतम हो चुका है अब अपने application के status को check करने के लिए आपको application reference number की जरूद पड़ेगी या aton logement number की जरूद पड़ेगी इसके अगर आपका date of birth 25 March 2002 है तो यहाँ पर आपको type करना है 25032002 ठीक है इस PDF में उपर में आपको एक e-clon logement number मिलेगा simply इसे आपको screenshot करके या copy करके अपने पास रख लेना है इसी से आप अपने इस application का status चेक कर पाएंगे वैसे इस PDF का आप कोई काम नहीं है इसे आप चाहें तो आप क्लिक करेंगे वैसे मैंने इस page का direct link वीडियो के description में भी दे रखा है अब यहाँ पर application टाइप पर क्लिक करेंगे यहाँ पर pan new या change request को select करेंगे फिर यहाँ पर उसी एक्टन logement number को paste करेंगे जिसे अभी आपने copy करा था फिर इस capture code को देखकर submit पर क्लिक करेंगे तो अगर आप 2-3 दिन के बाद फिर से अपना status यहाँ पर check करेंगे तो आपका status यहाँ पर simply आ जाएगा इता करने के बाद अब आपको कुछ नहीं करना है चार से पांच दिन के अंदर अंदर आपके घर पर buy post आपका physical pen card correction होकर आ जाएगा और हाँ एक चीज़ आपको याद अगर application भरने के दौरान आपका application गलती से close हो जाता है या बंद हो जाता है तो दोबारा application उसी जगा से resume करने के लिए फिर से आपको इसी page पर आना है यहाँ पर आपको continue with application का एक option दिखेगा इस पर आप click करेंगे यहाँ पर आपको उसी token number को paste करना है जिसे आपने screenshot करके श अब आपको कुछ नहीं करना है बस आपको एक हफता wait करना है एक हफते के अंदर अंदर by post आपके घर पर आपका physical pen card correction होकर आजाएगा तो अगर आप इसी तरह का कोई भी online काम हमसे घर बैठे करवाना चाहते है तो आप इस नमबर पर WhatsApp कर सकते है वीडियो पूसन आए तो इस लाइक करें दोस्तों के साथ जरू शेयर करें नेक्स्ट वीडियो आपके इस टॉपिक में चाहते हैं नीचे कमिल करके जरू बताएं